इस चैनल का उद्देश्य किसी भी जाति, धर्म, मत, संप्रदाय, मजहब की धार्मिक भावनाएं, आस्था को आहत करना नहीं है, बल्कि हमारा उद्देश्य प्राचीन ग्रंथों, ऐतिहासिक दस्तावेजों एवं पुरातात्विक प्रमाणों के आलोक में समाज को सत्य से अवगत करवाते हुए उनमें तार्किक और समीक्षात्मक दृष्टिकोण को बढ़ावा देना है। हमारा संविधान हमें संवैधानिक दायरे में रहते हुए समाज में जागरूकता लाने के उद्देश्य से हमें अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के माध्यम से अपना मत रखने का अधिकार प्रदान करता है।
जी नमस्कार कुशवाहा जी।
जी, नमस्ते सर।
अ, जी मैं कुछ अपनी बातें रखना चाहता हूँ।
रखिए सर।
जी, बताएँ।
हेलो। हाँ हाँ। अ, देखिए सर, आप लोग अ, जितना sciencejourney से जितना नफरत करते हैं उतना मैं ही करता हूँ, और मैं ऐसा हूँ कि उसके स्ट्रीम पे जाकर उसको गाली भी दे दिया हूँ। अ, लेकिन जो ये आप लोग बुद्ध के ऊपर वीडियो बनाते हैं उसमें थोड़ा सा मुझे आपत्ति लगता है कि बुद्ध के ऊपर हम लोग इतना अटैक क्यों करते हैं। अ, मैंने बुद्ध की भी फिलॉसफी पढ़ी है और अद्वैत की भी फिलॉसफी पढ़ी है, दोनों की सिमिलर है, तो फिर बुद्ध सनातन से अलग कैसे हो सकता है? ये पहला ये हो गया। दूसरा, आप जितने भी आप वीडियो बनाते हैं उसमें ज्यादातर बुद्ध के ऊपर ही बात करते हैं। वो शख्स जो ये बोलता है कि ओबीसी का बेटा ओबीसी होगा, एससी का बेटा एससी होगा, एसटी का बेटा एसटी होगा, उस शख्स के ऊपर आप ज्यादा क्यों नहीं बोलते? मतलब उसके ऊपर अटैक क्यों नहीं करते? अगर हम उनके ऊपर अटैक करेंगे तो हो, तो हो सकता है वो sciencejourney या और दूसरे चैनल है उसको ज्यादा फर्क पड़ेगा। आपत्ति इस बात पे ऊपर है कि हम लोग बुद्ध के ऊपर ज्यादा अटैक करते हैं।
अच्छा, इसका पहला जवाब तो मैं दे सकता हूँ कि जब आपने कहा ना कि वेदांत और बुद्धिज्म का जो दर्शन है सेम है ना, बिल्कुल नहीं। Because अगर ऐसा है तो भैया एक बात बताओ, जो जगत गुरु आदि शंकराचार्य हैं वो क्यों बौद्धों के खंडन में खड़े हुए थे? कारण होगा उसके पीछे कुछ।
हाँ हाँ।
तो भाई और बाकी तो और बाकी जो कुछ क्वेश्चन आपने पूछे तो कुशवाहा जी जरा एक बार आप कवर करिए जो कह रहे हैं वो।
आपने बुद्धिज़्म पढ़ा है? बौद्ध दर्शन पढ़ा है?
नहीं, आपके जितना मैंने नहीं पढ़ा है, लेकिन जो शून्यवाद का उन्होंने सिद्धांत दिया और जो अद्वैत दर्शन है, दोनों सिमिलर है। तो मैं यही कह रहा हूं कि वो सनातन धर्म से कैसे।
नहीं तो क्या है शून्यवाद का सिद्धांत? क्या है शून्यवाद का सिद्धांत?
देखिए, अ, शून्यवाद यही कहता है कि हमें उस शून्य पे पहुंचना है, जैसे शंकराचार्य ब्रह्म अवस्था की बात।
हुँ। किस शून्य पे?
हाँ।
हाँ, मैं कंटिन्यू करूं?
हाँ।
हाँ, जैसे अ, ब- ब- बुद्ध कहते हैं हमें उस शून्य की अवस्था में पहुंचना है, मतलब अपने चेतना को शून्य करना है, जिसमें हमारा ईर्ष्या, लालच, द्वेष, काम वासना ये सब भाव रहता है। एक जगह पे जाकर शून्य जब हो जाता है हमारी चेतना, वही हम लोग हमारी जीवन का परम लक्ष्य है। दूसरी तरफ शंकराचार्य अपने अद्वैत सिद्धांत में वही ब्रह्म अवस्था के बारे में बात करते हैं। <clears throat> हमें भी वही उ- उस चे, चेतन अवस्था में पहुंचना है जिसमें जो सारे विकार होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। तो दोनों ही महापुरुष दोनों ही सेम बातें करते हैं। तो मेरा अब बुद्ध का जन्म कैसे हुआ वो उतना डिटेल में मैं नहीं पढ़ा हूँ, लेकिन फिर भी बुद्ध के ऊपर इतना ज्यादा आगे बढ़ के बात करना ये सही नहीं लगता मुझे, ये मैं कह रहा हूँ।
अरे यार, मैं वीर जी मैंने फिर से वही बात बोल रहा हूँ, आप इक्वेट मत करिए उनसे हमारे दर्शन को। भैया यार कुमारिल भट्ट ले लो यार, आदिशंकर ले लो, कितने लोग वहां उनके बुद्धिज्म के दर्शन के खंडन में खड़े थे यार।
या चलिए ठीक है, मैं इसका आंसर करता हूँ इनको।
ये क्वेश्चन ना करे बस, ऐसे इक्वेट ना करे बस।
आप शून्यवाद की बात कर रहे हैं या फिर ब्रह्म की बात कर रहे हैं। शून्यवाद यानी कि हमें उस अवस्था पर पहुंचना है जहां कुछ भी शेष नहीं रह जाता, नथिंग, यही ना?
हाँ, नथिंगनेस, हाँ।
जहां पर हम अपने समस्त जहां पर हम अपने समस्त विकारों का अंत कर दें, अपनी समस्त अ, इच्छाओं का अंत कर दें।
हाँ
तो ये नया कहाँ था? मोक्ष फिर क्या है? जब हमारे यहाँ पहले से ही मोक्ष का कॉन्सेप्ट था, तो फिर ये अलग से एक नई फिलॉसफी घुसेड़ने की जरूरत क्या थी? अभी आपने एक बहुत बड़ी बात बोली कि वो भी सनातनी थे, जिसको मन करेगा उसको मुंह उठा के सनातनी बोल देंगे।
हाँ।
अगर सनातनी थे तो फिर अलग से एक मत प्रदान अ, वो एक्सप्लेन करने की क्या आवश्यकता थी? और चलो मत एक्सप्लेन किए वो तो समझ में भी आता था, वेदों की भर भर के निंदा कर डाली, इसकी क्या आवश्यकता थी? और ये कौन सी मूर्खतापूर्ण बात है कि कोई व्यक्ति आता और कहता है कि भाई वेद मानने वाला भी अ, सनातनी है और जो वेद नहीं मानता वो भी सनातनी है, और जो ती- इन दोनों को ही नहीं मानता वो भी सनातनी। मतलब सनातन की कुछ परिभाषा होती है, कुछ मतलब होता है कि जिसको मन आए सबको घर में घुसेड़ लेंगे, ये भी फर्क नहीं करेंगे कि हाँ भाई क्या सही है क्या गलत है। ये कौन सा इस सेकुलरिज्म का कीड़ा ये आप ही लोगों को स्पेशल क्यों काटता है, मेरे को ये समझ में नहीं आता। कभी किसी नौबौद्ध से जिंदगी में बात की है? कभी किसी बौद्ध से ही बात की है?
नहीं।
नौबौद्ध छोड़ दीजिए, कभी किसी बौद्ध से बात की है? फेस टू फेस, आमने सामने बैठ के उससे कभी पूछा जमीनी हकीकत क्या है उनकी? ये हवा हवाई में बहुत ज़्यादा हम अपने आप को वो समझ के बैठ जाते हैं कि हाँ यार ये बहुत कुछ है, ये बहुत बढ़िया चीज़ है, ये तो सब हमारे अपने थे। अरे भैया, जब तुम्हारा अपना आदमी था, तुम्हारा अपना भाई था, तो लकड़ी क्यों डाल दिया?
अलग क्यों हुआ? क्या औचित्य था? और चलो अलग हुआ तो वो भी समझ में आता, खंडन करने लगा तुम्हारे मत का, तुम्हारी विचारधारा का। वैदिक मान्यता कहती है कि ईश्वर है, आत्मा है। बुद्ध का फिलोसफी ये कहता है कि ना कोई ईश्वर है ना कोई आत्मा है, और ढक्कन लोग कहते हैं कि दोनों एक ही हैं। ये क्या है भाई? एक आदमी कह रहा है कि हम जिंदा हैं, एक आदमी कह रहा है नहीं हम हैं ही नहीं है, और एक तीसरा उसमें जाके जजमेंट कर रहा है कि नहीं ये दोनों तो एक ही बात कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं भैया जरा बताना।
हाँ।
आप स-, अ, आप शंकराचार्य के मत से और फिर, अ, बुद्ध के मत से तो आप कंपैरिजन कर रहे हैं, लेकिन वेदों को निकल गए।
हेलो।
भाई वेद तो इनसे पहले एग्जिस्ट करते थे ना, वैदिक मान्यता इनसे पहले थी ना। ये जितने भी बौद्ध, जैन या फिर ये शंकराचार्य जी का जो मत है, ये सब इसके बाद ही तो आए ना। तो हमारी मेन फिलोसफी तो वैदिक है, तो हमारे लिए तो सबसे ज्यादा प्रथम प्रमाण वेद है।
बिल्कुल।
और जो वेदों का खंडन कर रहा है वो हमारा भी, वो भी हमारा अपना हो गया भैया, अलग बात है। ये कौन सा ये मतलब ये दिमाग में ये घुस गया है भूत
हम्म।
जबरदस्ती का।
कुशवाहा जी एक और चीज है, अगर कल को ये बोलेंगे, अगर आप ऐसा बोलेंगे तो चार्वाकों को भी अपने भाई बोल दीजिए ना, त्रयो वेदस्य कर्तारो भंड दुर्तन निशाचरा।
बिल्कुल बोल देंगे। हाँ। सब अपने भाई हैं, सब भा-, सब भाई हैं, और सब भाई एक दूसरे की उंगली करते थे पहले। क्या है यार।
अ,
देखिए सर, अधूरा ज्ञान कभी भी ना आदमी को सिर्फ भ्रमित करता है। मैं खुद ही इस फिलोसफी को काफ़ी करीब से पढ़ा हूँ, मैं खुद ही एक बुद्धिस्ट भी हूँ। मैं भी कभी इनके ही जैसा था, इन्हीं के जैसा सोचता था। लेकिन जैसे जैसे मैंने इनको पढ़ना शुरू किया तो मुझे ये समझ में आया कि नहीं, मैं कुछ नया नहीं पा रहा हूँ, बल्कि इससे अच्छी और इससे बेहतर फिलॉसफी ऑलरेडी है, जो एक निष्कर्ष तो देती है, एक नज़रिया तो देती है, एक आश्रय तो देती है। इनके यहाँ तो आश्रय भी नहीं है। हाँ बस ये है भाई, ये नहीं होता। अरे भाई नहीं होता तो उसके बाद का क्या? हम यही मान ले नहीं होता तो फिर क्या होता है? ईश्वर नहीं है, आत्मा नहीं है, तो फिर है क्या? दुख है, दुख का कारण है, तो दुख का निवारण तो समझ में आ गया मेरे को। भाई ये सबको पता है दुख है, दुख का कारण और दुख का निवारण भी खोजना है, लेकिन कैसे मिल रहा है दुख का निवारण? किसको मिला दुख का निवारण? कौन बाहर हो गया दुख से, जरा बताना।
कुशवाहा जी।
जब मृत्यु के बाद कुछ शेष नहीं बचता, इनकी फिलॉसफी में कहते हैं कि मृत्यु के बाद कुछ शेष नहीं बचता। तो जब कुछ शेष नहीं बचा, मर तो वैसे भी जाना, हम बुद्ध हो के मरे या चाहे हिंदू हो के मरे, भाई मरने के बाद तो कुछ शेष बचेगा नहीं। तो हमारे साथ तो सब कुछ खत्म हो गया, दुख भी और सुख भी। तो ये पोपट बनाने जैसी बात नहीं है कि हमने किसी फिलॉसफी पर बस ये कह दिया भैया भाई जिंदा हो तो दुख है, तो दुख का कारण खोजो, घर छोड़ दो, बीवी छोड़ दो, बच्चा छोड़ दो, परिवार छोड़ दो, निकल लो, दुख दूर हो जाएगा। एकांकी बनने से दुख दूर हो जाता है। आप जितने भी बुद्ध लोग हुए हैं, जितने भी बौद्ध हैं, सबके बुद्ध की जीवनी पढ़ी है ना, सबने अपना पूरा परिवार छोड़ दिया। एक एक पत्नी की तो बात छोड़ दी, तीन तीन लाख पत्नियां थी, उनको छोड़ के ये जंगल निकल गए। तो अपने पीछे जिनको छोड़ के गए उनको तो दुखी किया ना, कि नहीं किया?
हम्म।
ये कौन सी फिलॉसफी है कि अपना दुख दूर करने के लिए अपने पीछे हजार लोगों को दुखी करके निकल लो?
अरे अरे कुशवाहा जी एक और चीज है।
ये ये दर्शन है। रुको यार थोड़ा मैं इनसे बात तो कर लूं, पूछ तो लूं दर्शन इनसे। आपका दर्शन ये कहता है कि अपने दुख से ज्यादा इंपॉर्टेंट है दूसरे का सुख। अगर हमारे दुख से भी अगर किसी का भला होता है, किसी को सुख मिलता है, तो वो हमारा प्राइमरी नेचर होना चाहिए। इनकी फिलोसफी ये कहती है कि मम्मी रोवे, दादी रोवे, पापा रोवे, बीबी रोवे, बच्चा रोवे, कोई रोवे, अगर हमारा मन हो गया कि भैया हमारा दुख है, हमको अपने दुख का अंत करना है, हम घर छोड़ेंगे, गृहस्थी छोड़ेंगे, सब छोड़ देंगे, सब त्याग कर देंगे। तो अपने पीछे आप जिनको छोड़ के गए कम से कम उनको तो दुखी किया ना। वीर जी बताइए, किया या नहीं किया?
देखिए कुशवाहा जी, आपको इस फील्ड में ज़्यादा नॉलेज है, लेकिन फिर भी जो मैं बचपन से सुनता आ रहा आया हूँ कि हमारे दस अवतार होते हैं।
मुझे आपके सुनने मुझे आपके सुनने से कोई लेना देना नहीं है सर। आप बहुत कुछ सुनते आए होंगे, हम सुनी सुनाई बातों पर मैं कभी बात नहीं करता। मैं ये कह रहा हूँ कि एग्जैक्ट फिलोसफी क्या कहती है, वो फिलोसफी कितनी ज़्यादा स्वीकार्य है और उस फिलोसफी के कितने ज़्यादा सकारात्मक पहलू हैं, ये हमें मायने रखता है।
हाँ। हाँ। हम्म।
ऐसे तो फिर हमें यह भी बता दिया जाता है भैया गंगा जमुनी तहजीब, हम भाई भाई हैं, ये हम भाई हैं, अब वो भाई है, हम चारा है, ऐसे तो बहुत कुछ हमको पढ़ाया जाता है, मान के बैठो वो भी।
देखिए
तो फिर भाई तो फिर गला काटने से पूछता नहीं है तुमको, फुट से उड़ा देता है। यार इतनी सेकुलर पंथी भी यार हद है, बचपन से पढ़ते आए हैं, अब अभी कह रहे हो कि बुद्ध हमारे अवतारों में से, कहाँ से अवतारों में हो गए यार, कब हो गए?
एक बात बताइए, इसके पहले हमारे जितने अवतार हुए हैं, सारे के सारे अवतारों ने वेदों की प्रतिस्थापना की, वेदों को पुष्ट किया और वेदों को ही प्रमुख माना। और ये अवतार आए तो पता नहीं इनको क्या होगा। ये अवतार कह रहे हैं कि भैया वेदवत कुछ नहीं होता, ईश्वर अगर कुछ नहीं होता, आत्मा अगर कुछ नहीं होती। कृष्ण अवतार हैं तो वो महाभा गीता में वो आत्मा के महत्व को बता रहे हैं और बुद्ध का अवतार आते ही आत्मा निकल गए और दोनों एक ही हैं। ये क्या फिलोसफी है भैया? कौन मजाक कर रहा है हम लोगों के साथ? ये मजाक नहीं हो रहा है? अवतार की बात कर रहे हैं तो वही विष्णु जी के अवतार कृष्ण वेदों की और आत्मा की महत्ता बताते हैं, ईश्वर की महत्ता बताते हैं, सीना ठोक के कहते हैं मैं ही ईश्वर हूँ। और वही उन्हीं के अवतार फिर बुद्धा आते हैं तो कहते हैं भाई कोनो ईश्वर ईश्वर नहीं होता, कोनो आत्मा आत्मा नहीं होती। ये क्या है फिर? ये तो दुविधा, यानी कि यानी कि साफ साफ कहें तो फिर भगवान विष्णु हम लोग को पोपट बना रहे हैं क्या अवतार ले लेके अलग अलग? अगर आपकी विचारधारा को मान लें तो एक भगवान विष्णु का अवतार ये कहता है कि नहीं ये सही है, फिर दूसरा आता है तो कहता है नहीं भैया ये सब गलत है। फिर फिरकी कौन ले रहा है हमारा? ऐसे तो कभी कल्याण नहीं होने वाला है अगर दोनों को मान के चलेंगे। एक बार आप कह रहे हैं कि हाँ बिना छेद वाली नाव भी अच्छी है, और फिर दूसरी बार कह रहे हैं कि नहीं छेद वाली नाव भी अच्छी है, तो भाई छेद वाली पे चढ़ोगे कि बिना छेद वाली पे चढ़ोगे? जब दोनों अच्छी है तो दोनों पे बैठ जाओ, वैसे भी टांग फटनी है, डूबना है ही है। आलंबन किसी एक चीज का लिया जाता है सर, वो व्यक्ति पार जाता है। पचास चीजों का आलंबन लेंगे कभी पार नहीं जा पाएंगे। कुछ कहेंगे इस पर?
हेलो।
हाँ बोले सर।
हाँ दे, देखिए कुशवाहा जी, मैं पहली बात सेक्युलर नहीं हूँ, मैं कट्टर सनातनी हूँ। मेरा रियलिस्ट आजाद पे, sciencejourney पे बहुत सारा वीडियो है, यहाँ तक कि मैं मुंह के मुंह पे उन लोगों के ऊपर मैं गाली दे चुका हूँ। मैं बस यही कह रहा हूँ, आ, आ, जो आपने फिलॉसफी पढ़ी है, मैंने भी फिलॉसफी पढ़ी है, लेकिन मैंने यही पाया है कि जो हमारे आचार्य बोल रहे हैं वो बुद्ध भी वही बोल रहे हैं। तो इनसे और हमारा तो अलग अलग।
कौन आचार्य बोल रहे हैं आपके भैया? हमारा प्रथम आचार्य वेद है। वेद जो कहेगा हम वो मानेंगे, उसके बाद का हम कुछ नहीं जानते।
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। वेद जो बोल रहा है, मैंने बुद्ध जी की भी फिलॉसफी पढ़ी है। एक्चुअल में उन्होंने आत्मा को नकारा नहीं था, जो वो उसी
क्या किया था? मुंह बंद कर लिया था ना, आत्मा और ईश्वर का प्रश्न करने पर चुप हो जाते थे।
हाँ हाँ, बिल्कुल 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 इस बात को मानता हूँ मैं।
तो ये कौन सी महानता है? तो ये कौन सी महानता है? फिर वो आदमी ये कैसे कह सकता है कोई व्यक्ति कि मुझे ज्ञान मिल गया? भाई दुनिया की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही यही है। आज भी इसी पर रिसर्च हो रहा है, दुनिया भर के रिसर्च हो रहे हैं कि भैया हमको किसने बनाया? इतने महत्वपूर्ण प्रश्न पर एक व्यक्ति कह रहा है कि भैया देखो मैंने साधना की, मैंने जीवन का सत्य जान लिया है, अब मैं सबको ज्ञान बांटूंगा। ये खुद जब आप पढ़ोगे तो उसमें बुद्ध खुद ही कह रहे हैं कि मैंने जीवन का सत्य बांट लिया और मैं सबसे, अब मैं सबको ज्ञान बांटूंगा, मैं सबको ज्ञान दूंगा और मेरे से ज़्यादा ज्ञानी कोई नहीं है आज के युग में। ऐसा प्रकरण है, मैंने एक स्ट्रीम में दर्शकों को बताया भी था। जब उनको ज्ञान मिलता है तो उसके बाद से जब वो चलते हैं सारनाथ के लिए, तो रास्ते में एक उनको स-, अ, वो क्या नाम है, जैन मिलता है, तो उससे अपनी बड़ाई मारते हैं। वो पूछता है आप कौन हो, तो उसको दुनिया भर की बातें बोल देते हैं कि मैं फला हूँ, मैं ये हूँ, मैं सब कुछ ज्ञान प्राप्त कर चुका हूँ, मैं उबर चुका हूँ, मैं ये हो गया हूँ, मैं वो हो गया हूँ, फलाना ढिमका, दुनिया भर की बातें। लेकिन वो ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि म-, मैं गौतम बुद्ध पर, आप लोग जबरदस्ती कहते हो कि आप गौतम बुद्ध को बोलते हैं, क्या लेना देना यार मुझे गौतम बुद्ध से। गौतम बुद्ध के नाम पर जो पुस्तकें लिखी हुई हैं मैं उस पर बात करता हूँ, आपको उस पर भी आपत्ति है? भाई जो लिखा हुआ है उस पर क्या आपत्ति भैया?
नहीं नहीं नहीं, मैं मेरे इस पे कोई आपत्ति नहीं।
मैं विदाउट अगर अगर मैं विदाउट रेफरेंस बात कर रहा होता, मैं अपने मन से कोई फर्जी कहानी बना देता, कोई अलग-अलग चीज़ें बताता सुनाता, तो वो आप कह सकते थे कि यार आप तो दुष्प्रचार कर रहे हो।
हाँ,
लेकिन जो लिखा है एग्जैक्ट अगर वही बता रहा हूँ, तो आपको ये समझना चाहिए कि कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है।
नहीं दु, दुष्प्रचार नहीं बोल रहा हूँ मैं।
हम तथ्यों को समझने में, हकीकत को जानने में कहीं ना कहीं चूक रहे हैं। तो ये महत्वपूर्ण है ना कि हम ये चीज़ समझ लें पहले। तो आप थोड़ा सा और अपना अध्ययन जो है ना सही करें, और देखिए ऐसे नहीं चल सकता है। और ये आप बिल्कुल भूल जाएं कि भाई विष्णु जी के अवतार कृष्ण भी थे और विष्णु जी के अवतार बुद्ध भी थे। ये बिल्कुल स्वीकार करने जैसी बात नहीं, क्योंकि एक अवतार कुछ और कहेगा और दूसरा अवतार कुछ और कहेगा। अगर आप इस तरह की बात करेंगे तो भगवान विष्णु पर ही प्रश्न उठ जाएगा, फिर वो कर क्या रहे थे, ये क्या तरीका है। और पुराणों में जिस बुद्ध की बात आती है ना, उनकी माँ का नाम अंजना है और उनका जन्म गया में हुआ था, ठीक है। तो ये भी थोड़ा ध्यान में रखें, अध्ययन की आवश्यकता है। और जिस लुम्बिनी वाले गौतम बुद्ध की बात हम कर रहे हैं, इनका कोई भी समकालीन एविडेंस नहीं है, तो बहुत ज़्यादा पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है सर। और ये दिमाग में निकाल दीजिए कि हम बुद्ध पर, भाई हम बुद्ध पर बात नहीं करते, हम बुद्धिज़्म पर बात करते हैं, बौद्ध ग्रंथों पर बात करते हैं। उन बौद्ध ग्रंथों पर बात करते हैं जिन बौद्ध ग्रंथों में सनातन संस्कृति या फिर वैदिक मान्यताओं को कमतर आंकने की कोशिश की है, उनको क्रिटिसाइज़ किया गया है। तो जिन आधारभूत तत्वों पर उन्होंने वैदिक मान्यताओं को क्रिटिसाइज़ किया है, उन्हीं सब चीज़ों को हम भी सामने रखना चाहते हैं कि एक तरफ तो वो हमारे धर्म ग्रंथों में हमको क्रिटिसाइज़ कर रहे थे कि तुम्हारे यहाँ ये है, तुम्हारे यहाँ ये वो है, जबकि हमने जब इनके ग्रंथों को देखा तो उनके यहाँ तो हमसे कहीं ज़्यादा है। तो हम इन पर तथ्यों पर बात करते हैं। हमें क्या लेना देना यार कि हम गौतम बुद्ध को क्रिटिसाइज़ करें या ना करें, ये करें वो करें। भाई इनके ग्रंथों में जो लिखा हुआ वो तो बात कर सकते हैं। अब वो अपने ग्रंथों में लिख के वो खुद ही अपने आप को एक्सपोज करवा रहे हैं, तो इसके लिए हम क्या करें? वो ना लिखे होते हैं तो आज हम ये बता रहे होते क्या? अगर वो ये नहीं लिखे होते कि चावल खाने से लिंग उग आता है, तो हम बोलते ये बात? बताइए।
नहीं कुशवाहा जी, इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं है कि आप बुद्ध बुद्ध के ऊपर वीडियो बना रहे हैं कि नहीं। मैं बस यही बोल रहा था कि हम लोग बुद्ध के ऊपर इतना ज्यादा बात ना करके, मैं बोल रहा था कि अंबेडकर जी के ऊपर भी थोड़ा बात करें। एक्चुअल में जितना भी आपका वीडियो बना है उसमें बुद्ध बुद्ध जा- हाँ हाँ हाँ।
भाई साहब, ब- भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, जड़ महत्वपूर्ण होता है, पत्ते नहीं। चिड़िया की आंख हमको देखनी है, डाल झंखाड़ पत्थर पेड़ पौधे अगल बगल के लोग नहीं देखने मुझे, ठीक है।
जी वे जी, आप कुछ और लोगों को हम ले लेते हैं, कुछ और लोग भी हैं।
हाँ हाँ, द- मैं बस यही कहना चाहता हूँ आप लोगों से, मेरा आप लोगों से कोई मतभेद नहीं है, आप जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं और बिल्कुल मेरा भी जो भी सपोर्ट है वो आप लोगों के साथ ही रहेगा।
हम्म। जी।
बस यही था मेरा, और कुछ ऐसा नहीं है।
जी, ओके।
जी जी, धन्यवाद धन्यवाद।